हेलो दोस्तों, ये है new Hero Xpulse 200T BS6 Xpulse 200T single channel ABS के साथ तीन कलर ऑप्शन में आती है। Hero ने xpulse 200T को सिटी और ऑफ रोडिंग के हिसाब से डिजाइन किया है, जिसमें आपको मोबाइल Bluetooth कनेक्टिविटी और कई स्मार्ट फीचर्स मिल जाते हैं। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इसके ऑन रोड प्राइस, फीचर्स और माइलेज के बारे में। तो सबसे पहले हमें स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट प्रोफाइल से। तो यहाँ पर इसकी जो हेडलाइट है वो आपको राउंड शेप में देखने को नजर आती है और इसके साइड में आपको क्रोम का एलिमेंट और यहाँ पर आपको दो छोटी सी डीआरएल मिल जाती हैं। और इसकी जो हेडलाइट है वो आपको दो पार्ट में डिवाइड देखने को मिलती है, जो कि फुली एलईडी सेटअप के साथ आती है, जो कि काफ़ी आकर्षक लग रही है। और इसके दोनों साइड में आपको इंडिकेटर मिल जाते हैं हेलोजन टाइप के और इसके मडगार्ड के ऊपर आपको एक होल्डर भी मिल जाता है, जो कि इस बाइक के लुक को काफ़ी ज़्यादा एनहेंस कर रहा है। और इसके साइड में चलें तो यहाँ पर आपको रिफ्लेक्टर भी देखने को मिल जाता है और इसके सस्पेंशन के ऊपर आपको एबीएस का लोगो और यहाँ पर आपको 276 mm डायमीटर की डिस्क ब्रेक दी गई है, जो कि इसमें आपको सिंगल चैनल एबीएस मिलता है। और यहाँ पर आपको अस्सी सौ सत्रह का टायर साइज मिल जाता है, इसमें आपको रेडियल टायर मिल जाते हैं। एमआरएफ कंपनी के इसमें आपको ट्यूबलेस टायर दिए गए हैं और सत्रह इंच के यहाँ पर आपको ब्लैक कलर के एलॉय व्हील मिल जाते हैं और इसके फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाते हैं। तो अब बात करें इसके मीटर कंसोल की, तो इसमें आपको फुली डिजिटल टाइप का मीटर कंसोल देखने को मिलता है, जो आपको ग्लैमर एक्सटेक में देखने को मिल जाता है। ऊपर की साइड में आपको side stand indication, main headlight indication, gear neutral, ABS indication, turn signal indication, engine malfunction indication light और यहाँ पर आपको आरपीएम की रीडिंग और यहाँ पर आपको गियर पोजीशन इंडिकेटर और यहाँ पर आपको क्लॉक और यहाँ पर आपको किलोमीटर पर आवर की स्पीड मिल जाती है और यहाँ पर आपको फ्यूल की रीडिंग देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको ट्रिप मीटर मिल जाता है, जिसमें आप रियल टाइम एवरेज भी चेक कर सकते हैं कि बाइक कितना माइलेज दे रही है। और यहाँ पर आपको क्लॉक और यहाँ पर आपको जो है कैलेंडर भी मिल जाता है। और यहाँ पर आपको मोबाइल Bluetooth कनेक्टिविटी का भी ऑप्शन मिल जाता है। आप अपने मोबाइल को इस बाइक से कनेक्ट करके इसके सारे फीचर्स का फ़ायदा उठा सकते हो। यहाँ पर आपको इको मोड और इसमें आपको जो है सर्विस ड्यू इंडिकेटर भी मिल जाता है। और यहाँ से आप इसकी हैंडल बार रोड को देख सकते हो। इसके साइड मिरर भी काफ़ी यूनिक और स्टाइलिश डिजाइन के मिल जाते हैं। और यहाँ पर आपको जो है लो बीम, हाई बीम और पासिंग स्विच मिलता है। नीचे इंडिकेटर और हॉर्न का स्विच मिल जाता है। इसके दूसरी साइड में चलें तो यहाँ पर आपको रेड कलर में इंजन किल का स्विच मिलता है। नीचे की साइड में सेल्फ का स्विच मिल जाता है। अगर इसको साइड प्रोफाइल की तरफ से देखें तो इसका जो लुक है वो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव और काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश दिया गया है। और इसके फ्यूल टैंक के ऊपर आपको hero xpulse का स्टिकर बड़ा सा देखने को मिल जाता है। नीचे की साइड में आपको प्रोग्राम्ड एफआई की बैजिंग मिल जाती है और इसके पैनल के ऊपर आपको 200T का स्टिकर मिल जाता है। और इसके रियर में चलें तो यहाँ पर आपको 130-70 का टायर साइज मिल जाता है। इसमें आपको 17 इंच के ब्लैक कलर के एलॉय व्हील मिलते हैं और इसमें आपको एमआरएफ कंपनी के ट्यूबलेस टायर मिलते हैं, जो कि आपको रेडियल मिल जाते हैं और 230 mm डायमीटर की डिस्क ब्रेक मिल जाती है। और यहाँ से आप इसके टायर की ग्रिप को देख सकते हो, जो कि काफ़ी चौड़े टायर यहाँ पर आपको मिल जाते हैं।
और यहाँ पर आपको seven step rider adjustable mono shock type के सस्पेंशन मिलते हैं, जिसको आप अपने वेट के हिसाब से एडजस्ट भी कर सकते हैं। और यहाँ से आप इसकी सीटिंग पोजीशन को देख सकते हो, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूनिक और स्टाइलिश दी गई है। और इसकी जो कुशनिंग है वो भी काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट यहाँ पर आपको मिल जाती है। और इसके रियर की साइड में देखें तो यहाँ पर आपको ग्रैब हैंडल मिल जाता है, जो कि काफ़ी स्टाइलिश और ऑफ रोडिंग के हिसाब से डिजाइन किया गया है। इसके ऊपर भी आप थोड़ा सा सामान को कैरी कर सकते हैं, जिसके ऊपर आपको रबड़ की ग्रिपिंग मिल जाती है। और इसकी जो टेल लाइट है वो आपको एलईडी में मिलती है और इंडिकेटर आपको हेलोजन में मिल जाते हैं। और इसके दूसरी साइड में चलोगे तो यहाँ पर आपको जो है सीट का लॉकर देखने को मिल जाता है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। और यहाँ भी आपको 200T का स्टिकर और xpulse का स्टिकर मिल जाता है। और इसके फ्यूल टैंक की जो कैपेसिटी है वो 13 लीटर की दी गई है। और यहाँ पर आपको कंपनी फिटेड ब्लैक कलर का साडी गार्ड और यहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट और ओपन चेनसेट कवर मिलता है, जो कि फाइबर का है। और यहाँ पर आपको राइडर के लिए एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है और इसमें आपको जो है पांच गियर का मैनुअल सेटअप मिल जाता है। और इसके साइड स्टैंड के ऊपर आपको इंजन कट ऑफ का सेंसर मिल जाता है। अगर इसका साइड स्टैंड लगा होगा तो ये बाइक स्टार्ट नहीं होगी। और इसमें आपको एक सौ अठहत्तर एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। और यहाँ पर आपको इंजन काउल भी मिल जाता है, जो कि काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का लगाया गया है। और यहाँ पर आपको जो है एक थोड़ा सा रेडिएटर जैसा मिल जाता है। और यहाँ पर आपको जो है एक कंपनी फिटेड ब्लैक कलर का लेग गार्ड भी मिल जाता है। अब दोस्तों बात करें इसके इंजन और पावर की, तो इसमें दिया है 199.6 सीसी का oil cooled four stroke two valve single cylinder OSC engine, जो देता है 18.1 पीएस की पावर 8500 आरपीएम पर और 16.15 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है 6500 आरपीएम पर। इसमें दिया है 5 स्पीड गियर बॉक्स। इसके एडिशनल फीचर्स हैं air filter, dry paper, Xsense technology, Bluetooth connectivity. इसका कर्ब वेट है एक सौ चौवन केजी। और ये है इसके इंजन की दूसरी साइड। इसके ऊपर आपको hero की बैजिंग देखने को मिल जाती है यहाँ पर। और यहाँ पर आपको जो है एक ब्रेक पैड और इंजन ऑयल का कैप और इस बाइक में आपको किक स्टार्ट का ऑप्शन भी मिलता है। और इसके इंजन के हेड के ऊपर आपको स्पार्क प्लग मिलता है और यहाँ पर आपको कैटलिटिक कन्वर्टर मिल जाता है, जिसके ऊपर आपको एक मेटल की प्लेट भी मिलती है। और यहाँ पर आपको सिंगल हॉर्न और यहाँ पर आपको ऑक्सीजन सेंसर देखने को मिल जाता है, जो कि बी एस सिक्स की पहचान मानी जाती है। और यहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है और यहाँ पर आपको फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम मिल जाता है, जैसा कि इसमें प्रोग्राम डेफाई के साथ साथ एक्सेंस टेक्नोलॉजी भी मिल जाती है hero कंपनी की तरफ से। और यहाँ पर आपको प्लियन के लिए एडजस्टेबल फुटरेस्ट और यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट की डिज़ाइन को देख सकते हो। इसके ऊपर जो प्लेट लगी है वो आपको मेटल की मिल जाती है, जो कि काफ़ी शानदार और काफ़ी अट्रैक्टिव लुक दे रहा है इस बाइक को। तो दोस्तों अब मैं आपको इसके इंजन का और इसके एग्जॉस्ट के साउंड को नोट करा देता हूं। तो सबसे पहले हम इसकी चाबी को ऑन कर लेते हैं यहाँ से, और मैं इसके जो है इंजन के स्विच को ऑन कर देता हूँ। यहाँ से मैं इसके सेल्फ को दबा देता हूँ तो बाइक स्टार्ट हो चुकी है। तो अब दोस्तों आप इसके इंजन के साउंड को नोट कर सकते हो। जैसा कि इसका जो इंजन है वो आपको 200 सीसी में मिलता है, जो कि काफ़ी रिफाइंड इंजन माना जाता है।
और यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट की साउंड को भी नोट कर सकते हो, जैसे कि इसका जो इंजन का जो साउंड है और एग्जॉस्ट का जो साउंड है वो काफ़ी अच्छा दिया गया है। तो दोस्तों बात करें इसके माइलेज की, तो इस बाइक में आपको 40 से 45 के एम पी एल का आसानी से माइलेज मिल जाएगा अगर आप इसको इकोनॉमी जोन में चलाते हैं, 50 की स्पीड में लगभग चलाते हैं। तो अब मैं बात करूँ इसके प्राइस की, तो ये Hero xpulse 200 का सिंगल चैनल एबीएस है। इस बाइक में आपको एक ही वेरिएंट मिलता है और इसकी ऑन रोड कीमत है एक लाख तैंतालीस हज़ार दो सौ रुपये। ये ऑन रोड कीमत मैंने आपको बताई है CYNOSURE HERO Madhyamgram Kolkata showroom की। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आप अदर स्टेट से हैं और इसकी ऑन रोड कीमत जानना चाहते हैं तो आप अपनी सिटी का नाम कमेंट कर देना, मैं आपको आपकी सिटी का ऑन रोड प्राइस रिप्लाई करके बता दूंगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही साथ प्रेस कर देना बेल आइकन को। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।